मेरे छोटे छोटे ग्वाल बाल नौनिहालों, जवान साथियों, जीवन एक पाठशाला में आपका अभिनंदन, स्वागत। मैं हूँ कर्नल गिरीश चंद्र खंकरियाल, आपका परम स्नेही, परम हितैषी और परम शुभचिंतक, और आप लगा सकते हैं कि आपका मार्गदर्शक। कुछ छोटे बच्चों ने प्रश्न किया कि गाय के बारे में बताओ दादाजी, तो मैं दो चार लाइनें ही आप लोगों के साथ में बताऊंगा। पहला, श्री कृष्ण भगवान जी कहते हैं कि गवाम मध्ये बसाम्यहम। वो कहते हैं कि जहाँ गायें रहती हैं ना बेटा, मैं वहीं रहता हूँ। <laughs> ठीक है ना। दूसरा कि हमारी सारी जो अर्थव्यवस्था है वो गायों के ऊपर ही टिकती है। जहाँ गाय होंगी वहाँ अन्न होगा, और जहाँ अन्न होगा वहीं तो जो है लोग बसेंगे, है ना। तीसरी बात कि गाय के गोबर में ही लक्ष्मी का निवास है, यानी माता लक्ष्मी जिनको सब चाहते हैं, वो गाय के गोबर में विराजमान हैं। यानी जिनको अपने वृद्धि की, अपने को पैसा वाला बनाना चाहते हैं, उन लोगों को हमेशा गाय की प्रदक्षिणा करनी चाहिए, गाय को कुछ खिलाना चाहिए। अब अगली बात कि गा मतलब लक्ष्मी जी कहाँ रहती हैं, ढूंढना पड़ेगा ना लक्ष्मी जी कहाँ रहती हैं। लक्ष्मी जी रहते हैं अपने पति जी के चरण कमलों के पास। अब एक मिनट के लिए भी वो पति से दूर नहीं होती, है ना। अब देखिए कि उनके पति भगवान विष्णु कहाँ रहते हैं? क्षीर सागर में, है ना? क्षीर, क्षीर मतलब दूध, दूध के सागर में विराजमान रहते हैं हमेशा। यानी कि समझने वाली बात है कि भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी हमेशा क्षीर सागर में ही रहती हैं। अब असली बात तो अब है कि भाई उस क्षीर, वो दूध आता कहाँ से है? <laughs> है ना? उन्होंने पहले ही बोला था कि गवाम मत देवसाम में हम, है ना बच्चों? तो अगर आपने लक्ष्मी माता को चाहिए, आपको लक्ष्मी माता हर एक को चाहिए, और उसके साथ में पिता परमेश्वर आपको अगर चाहिए तो गौ माता को आपको समझना पड़ेगा, है ना? अब इतना ही समझा पा रहा हूं मैं आपको, बाकी तो <laughs> आपको खुद पढ़ना पड़ेगा, ठीक है? तो गौ माता विष्णु भगवान की भी आराध्या है। अब भगवान विष्णु किसकी पूजा करते हैं? गाय माता की। अब बताओ, है ना? लक्ष्मी किसकी पूजा कर रहे हैं? भगवान विष्णु की। भगवान विष्णु किसकी पूजा कर रहे हैं? गौ माता की। और जब गौ माता उन्होंने पाली होगी तभी तो वहां पे <laughs> तो, तभी तो दूध आया, है ना? <laughs> छोटी सी बात है बेटा, समझ में आ गया ना? चलो, मेरी शुभकामनाएं, है ना? फिर जब तुम अगला प्रश्न पूछोगे तो फिर मैं दोबारा बताऊंगा, हैं, शाम को, ठीक है? Thank you.